नौरात्र के मौके पर डिल्ली के मंदिरों में काफी भीर है श्रत धालू मंदिरों में आ रहे हैं और माता के दर्शन कर रहे हैं आज नौरात्रा का पाच्वा दिन है और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कालकाजी मंदिर के महंत खुद मौजूद हैं उनसे बात करते है सर आज पाच्वा नौलात्र का पाच्वा दिन है क्या है इसके बारे में जला बता ही है। करने से निसंतान दंपत्यों को सुयोग संतान की प्राप्ति होती है। पर काफी भीड जुटती है यहां पर काफी लोग आते हैं लाकों की संक्या में लोग आते हैं। मंदिरों में जो जिस तरीके से हाथ से हो रहा है कल केरल के मंदिर में हाथा हुआ। तो यहां पर किस तरीके से आप यह इंतिजाम करते हैं कि जो सब कुछ सुजारू विवस्तास चले है। कि वैसे इस परकार के हाथ से कहीना कहीं मानुब्वे चूप से ही होते हैं। जिस परकार वहां के परंपरा के रूप में जिसे पटाके बगरा चलाने का था तो उसको जुरुष्यत नहीं किया गया कि उपाए हों। हमारा प्रयास ही रहता है कि यहां पर ऐसी को परंपरा नहीं है कि जहां पटाक्राइब करना छोड़े हैं बलकि एक हर आने जाने वाले मार्ग पर जो फ्रिस्किंग की जाती है डिये फ्रमडी लगाई गई है सिसी टीवी लगाए गए हैं और दूसरा इस प्रकार का कोई आयोजे नहीं करते जिससे इस प्रकार की दुगटना होने की समावना बनी रहे और फिर भी यह कि मेंड़ा में जो है अपने फायर फाइर्फाइटिंग एक्प्रेंट से हमने लगाए हैं ताकि अगर कुछ ऐसा गटित होता है तो उसको त्रूंत जिवाने अंतित किया जा सकते हैं तो दिल्ली के कालकारी मंदिर में सुरक्षा के पूरे इंतजाम है और यहां पर श्रत धालू हजारों की संख्या में पहुंच रहे हैं